नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 9 मई को अष्टमी जो पड़ रही है वो सोमवार की अष्टमी पड़ रही है। ये बहुत कम चांस होता है कि सोमवार तो हमेशा आता है, लेकिन अष्टमी उस दिन आए ऐसा बहुत कम होता है। तो इस अष्टमी को यानी कि इस सोमवार को जो अष्टमी पड़ रही है उसको मैं उन मदर लोगों से बात करना चाहूँगी जो अपने बच्चों के विवाह के लिए बहुत चिंतित हैं। बहुत बार कमेंट बॉक्स में पढ़ने को मिलता है कि बच्चों के विवाह शादियाँ हो ही नहीं रही हैं, रिश्ते आते नहीं हैं और अगर रिश्ते आते हों तो बार बार कैंसिल होते हैं। उन माँ का दुख मैं वहाँ आके उनके पास आके नहीं बांट सकती, लेकिन एक ऐसा उपाय उनको आज बताने वाली हूँ जो अगर वो सोमवार के दिन करते हैं, सिर्फ एक ही बार करना होगा, सोमवार को उपाय करते हैं तो निश्चित तौर पर मैं कह सकती हूँ कि ज़रूर उनके जो ये समस्या है इसका समाधान होगा। बच्चों का रिश्ता आएगा भी और उनको पता भी नहीं चलेगा कि रिश्ता किस तरह से, कब से, कैसे, कहाँ से आया और कैसे बच्चों के विवाह तय हो गए। तो बात करूँगी कि जो उपाय मैं बता रही हूँ वो आपको मदर लोगों को घर में ही करने का है एक तो, और अगर आप जाते हैं वहाँ पर करने के लिए मंदिर में, तो मंदिर में इस उपाय को करना थोड़ा मुश्किल होगा। वो कैसे, वीडियो के लास्ट तक सुनिए, मैं बता देती हूँ। एक तो सुबह 9 मई को सोमवार को सुबह इस उपाय को सुबह नहा धो के आपके अपने खुद के पूजा घर में कर लीजिएगा उपाय। और आपको सामग्री जो चाहिएगी वो लानी होगी आपको 2 सुपारी और 2 पान के पत्ते, ये आपके पास होने चाहिए उस दिन। हमारे 2 जो सुपारी और 2 पान के पत्ते हैं उनका प्रयोग कैसे करना है कि आप आ, क्या करिएगा कि थोड़ा सा घी लीजिएगा, गाय का घी मिल जाए, जो उपाय में है मैं वही आपको बता रही हूँ कि गाय का घी अगर आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और अगर ना मिले तो जो आपके घर में देसी घी होता है उस देसी घी से आप थोड़ा सा उसमें कुमकुम डाल लीजिएगा, कुमकुम डाल के और उसको गीला कर लीजिएगा। अब उससे आप अपनी अंगुली से बनाना चाहें तो, और अगर कोई और दिया सिलाई की माचिस की स्टिक ले लें कोई भी किसी प्रकार से, तो उससे आप उस पर स्वास्तिक बना लें। 2 पान के पत्तों पर चिकना साइड में, जो पान के पत्ते का चिकना साइड होता है उसके ऊपर आप एक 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 स्वास्तिक दोनों पर बना लें। अब जो एक एक सुपारी है आपके पास, 2 सुपारी मैंने 2 पान के पत्ते कहे हैं, जो दूसरी सुपारी है आपके पास, दोनों सुपारी को आप आ, कलावा लपेट लीजिएगा। आप जिसे मोली कहते हैं, जिसे रक्षा सूत्र कहते हैं, कुछ भी कहते हैं, वो उस पर लपेट लीजिएगा। लपेटने के बाद आपके पूजा घर में जब आप पूजा करें भोलेनाथ माँ पार्वती सबकी, अगर तो चित्र आपका शिव परिवार का हो पूरा, फिर तो गणपति बप्पा और माँ पार्वती साथ ही होते हैं। और अगर आपके ऐसा ना हो, भोलेनाथ और माँ पार्वती का चित्र हो, तो फिर आप गणेश जी की मूर्ति साथ में ज़रूर रखिएगा। अब ये जो दो पान के पत्ते और दोनों जो ऊपर सुपारी कलावा लपेटी हुई है, मोली लपेटी हुई, ये एक गणपति बप्पा है, एक गौरी माँ है। दोनों को उस पर स्थापित कर दीजिएगा। स्थापित करने के बाद <clears throat> आप पूजा करिएगा। भोलेनाथ की पूजा जैसे आप करना चाहते हैं, उनको अगर शिवलिंग आपके घर में हो तो सब चीज़ें अर्पित करिए, दूध दही सब चीज़ें अर्पित करिए। और अगर मूर्ति हो तो फिर आप धूप दीप जलाकर कुछ वस्तुएं चढ़ाकर ही पूजा करते हैं। उसी तरह से एक गणेश जी की सुपारी है और एक गौरी माँ की सुपारी है। जो गणेश जी की सुपारी है उसको आप अक्षत यानी कि चावल अर्पित करें, आप फल फूल जो चीज़ भी अर्पित करते हैं वो सारी मीठा यानी कि गणेश जी को गुड़ भी चढ़ जाता है, अगर मिठाइयाँ ना हो तो गुड़ ही चढ़ता है गणेश जी के, गुड़ अर्पित करें उनको। उसके बाद से ये गणेश जी की सुपारी की मैं पूजा बता रही हूँ आपको। उनको एक जनेऊ अर्पित करें। मान लीजिए अगर जनेऊ आपको ना मिले, आप ना जानते हो कि जनेऊ क्या होता है, कई बार कमेंट बॉक्स में पूछा जाता है कि जनेऊ क्या होता है। जनेऊ ना जानते हों, जनेऊ ना ला सके हों, तो कच्चा सूत वाइट रंग का जो होता है उसे जनेऊ के रूप में आप गणेश जी को अर्पित कर दीजिएगा। उनके तीन बार में लपेट दीजिएगा, सफ़ेद जो कच्चा सूत होता है। अब पार्वती जी जो सुपारी के रूप में है, आपके गौरी माँ हैं, उनकी पूजा करनी है, उनको आप कुमकुम से पूजा करिए। गणेश जी को आप हल्दी का टीका लगा सकते हैं, पीला चंदन लगा सकते हैं, सफ़ेद चंदन का टीका कर सकते हैं। यहाँ पर गौरी माँ को आप कुमकुम अर्पित करिए, यानी कि रोली जो होती है लाल रंग की, और उसके साथ ही उनको फल फूल जो चीज़ भी सारी अर्पित करना चाहें वो अर्पित करें। उनको भी कुछ मीठा अर्पित करें, हो सके तो मिश्री अर्पित करिएगा ज़रूर माँ गौरी को। <coughs> कोई सफ़ेद चीज़ यानी कि मिश्री या बताशा कुछ भी अर्पित कर दीजिएगा। अब उनको अर्पित करने के बाद आप आ, उनकी पूजा करने के बाद उनको संभाल कर रखिएगा आपके छोटे से कोई एक बॉक्स के अंदर, उसको पान के पत्ते के साथ, उसको दोनों को, गौरी माँ को और उसको कोई चीज़ ऐसी हो जिसमें आप अपने पूजा घर में ही स्थापित कर लें, गणेश जी को और गौरी माँ को। स्थापित करने के बाद उनको रोज़ पूजा करते हैं, जब धूप दीप दिखाएं उनको, नेक्स्ट अगली बात जो बताने वाली हूँ कि अब आप जब भी रिश्ते के लिए कहीं जाते आते हैं, चाहे बेटे के रिश्ते के लिए चाहे बेटी के रिश्ते के लिए, जब भी जाएं गणेश जी वाली जो जनेऊ या कच्चा सूत लपेटी हुई है ना सुपारी, उसको साथ लेके जाना है। किसी भी चीज़ में, किसी थैली में, किसी चीज़ में, कपड़े में, रुमाल में, पवित्र रुमाल हो उसमें लपेट कर साथ लेके जाइए, वहाँ लेके जाइए और वापस लाकर वहाँ गणेश जी के आगे या आपके जहाँ भी जो पार्वती जी गौरी माँ सुपारी रखी हुई है वहीं ला के उसको वापस रख दीजिए। आप उन गणेश जी को साथ लेके जाएंगे, सारी विघ्न बाधाएं एकदम से दूर हो जाएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि सारी बाधाएं कैसे दूर हो गई। और वहाँ लाने के बाद <clears throat> आप रख दीजिएगा। और इसके साथ ही जब आप के बच्चों के विवाह तय हो जाएं तब आप इन सब दो गौरी और गणेश जी की जो है, या तो आप कोई किसी मंदिर में छोड़ें इनको, यानी कि भोलेनाथ का मंदिर होता है वहाँ पार्वती जी और सारा परिवार होता है तो वहाँ छोड़ें, या फिर जल में प्रवाहित कर दें। अब अगली बात जो मैं बताने वाली हूँ, रोज़ाना आप जब पूजा घर में पूजा करेंगे तो रोज़ाना गणपति भगवान और गौरी माँ के आगे प्रार्थना करेंगे, रोज़ उनको धूप दीप दिखाएंगे और उस दिन भी दिखाएंगे। अब बात करूँगी कि अगर बेटी बेटियाँ करने चाहते हैं तो वो भी इस उपाय को कर लें, ज़रूर करें। मैं कहती हूँ गंवाएं नहीं इस दिन को, आपकी अवश्य मनोकामना पूर्ण होगी। कर सकते हैं इसको, और माताएं तो करें ही, उनको मैं कह रही हूँ इस उपाय को अवश्य करें। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो लगातार मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, जय गौरी माँ, जय गणेश जी अवश्य लिखें। मैं मिलती हूँ किसी।